हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का हमारे YouTube channel HSE tips में स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो में हम आपसे बात करेंगे scaffolding components के बारे में। दैट मीन्स scaffolding में कौन-कौन सा इक्विपमेंट होता है और उसका क्या यूज है, हम बात करेंगे इस वीडियो के माध्यम से। इस वीडियो के माध्यम से हम जानेंगे सोल प्लेट क्या है, बेस प्लेट क्या है, पाइप या ट्यूब क्या है, क्लैंप क्या है, प्लैंक क्या है, टोबोर्ड क्या होता है, मिडरेल क्या है, हैंडरेल क्या है, पोस्ट या अलाइनमेंट क्या है, लेडजर क्या है, ट्रांजम क्या है, कीकर लिफ्ट किसे बोलते हैं, रोप और पुली क्या है, स्क्रू जैक या बेस जैक किसको बोलते हैं। इस वीडियो के माध्यम से हम ये सारा टॉपिक करेंगे और एक एक टॉपिक के बारे में हम डीपली में बताएंगे इसके बारे में, और साथ ही हम आपको इमेज के साथ क्लियरली सारे डाउट को आपका क्लियर करेंगे। इसके बावजूद भी अगर आपका कोई डाउट या प्रश्न रह जाता है तो आप कमेंट बॉक्स में बिना किसी हेजिटेशन के पूछ सकते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले दोस्तों आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको भी प्राप्त हो। तो आइए वीडियो को सीधे स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले बात करेंगे sole plate and base plate क्या है। यह एक प्रकार का ठोस मटेरियल होता है जिसका उपयोग भार को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए किया जाता है। जैसा कि आप समझ सकते हैं कि जब हमारा scaffolding इरेक्शन होता है तो सबसे नीचे हम सोल प्लेट डालते हैं। ये क्या करता है कि जो हमारा ज़मीन होता है, ग्राउंड होता है, उसके सरफेस पे एक लोड को डिस्ट्रीब्यूट करता है, जिससे कि हमारा जो scaffolding होता है कोलैप्स आने के चांसेज नहीं होते हैं। इसे scaffolding का बेस भी बोला जाता है। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, ये जो हल्का रेड कलर का शो कर रहा है ये आपका सोल प्लेट होता है, जिसकी साइज 300 इंटू थ्री एंड इसकी थिकनेस जो होती है सिक्स एम एम की होती है। और ये जो आप उसके ऊपर में देख रहे हैं ये हमारा बेस प्लेट होता है जो कि सोल प्लेट के ऊपर होता है। इसका साइज 150 इंटू वन फिफ्टी का होता है, जिसका थिकनेस सिक्स एम एम का होता है। ये हमारा scaffolding जब इरेक्शन होता है तो जो सोल प्लेट होता है वो ग्राउंड पे होता है, देन उसके ऊपर अपना बेस प्लेट आता है। और ये जो आप इसमें देख रहे हैं ये आपका सैंक होता है जिसकी लंबाई 130 एम एम होती है तथा इसकी डाया 25 एम एम की होती है। तो ये हमारा scaffolding का बेस है। आई थिंक ये टॉपिक कवर हुआ। अब आगे बात करेंगे scaffolding पाइप के बारे में, दैट मीन्स ट्यूब के बारे में।
यह एक प्रकार का पाइप होता है जिसका उपयोग scaffolding इरेक्शन के दौरान scaffolding के कंपोनेंट के रूप में किया जाता है।
इसका आउटरनल डाया 48.3 mm का होता है, जबकि इंटरनल डाया 40 mm का होता है, जिसको नॉमिनल डाया भी बोलते हैं। इसकी थिकनेस की बात करें तो 3.2 mm इसकी थिकनेस होती है। एक नॉर्मल ट्यूब 6 मीटर लंबी होती है, जिसका वेट लगभग 20 केजी होता है। हम अपने हिसाब से इसको कटिंग करके एडजस्ट कर सकते हैं। एंड अगर इसके स्टैंडर्ड की बात करें तो हम लोग इंडियन स्टैंडर्ड डबल वन सिक्स वन का भी यूज कर रहे हैं। तो ये हमारा पूरा जो डिटेल्स है ये इस scaffolding से रिलेटेड है, दैट मीन्स इस ट्यूब से रिलेटेड है। ओके, क्लियर। अब हम बात करेंगे scaffolding क्लैंप के बारे में, ये क्या होता है आइए जानते हैं। क्लैंप का उपयोग scaffolding components को सिक्योर करने के लिए यूज किया जाता है। जब हम scaffolding का इरेक्शन कर रहे होते हैं तो उस दौरान जो हमारा इक्विपमेंट हम यूज कर रहे हैं, जो मटेरियल यूज कर रहे हैं, उसको सिक्योर करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है।
क्लैंप्स के टाइप्स के बारे में अगर बात करें तो जनरली सात प्रकार के होते हैं, जो कि इस प्रकार हैं।
राइट एंगल क्लैंप, इसको फिक्स क्लैंप भी बोलते हैं। स्विवेल क्लैंप, नॉर्मली भाषा में इसको चालू क्लैंप बोला जाता है। ओके, ये पूरा रोटेट करता है, थ्री सिक्सटी पे रोटेट होता है, आप जिस एंगल में चाहें उसको यूज कर सकते हैं। स्लीव क्लैंप, इसको बॉक्स क्लैंप भी बोलते हैं। इसका उपयोग जब हम दो ट्यूब को जोड़ने के लिए यूज किया जाता है। ओके, नेक्स्ट में आप देख रहे हैं पुटलॉक क्लैंप। इस क्लैंप का उपयोग हमारा जो scaffolding का प्लैंक होता है उसको फिक्स करने के लिए, दैट मीन्स उसको सिक्योर करने के लिए यूज किया जाता है।
इस क्लैंप को यूज
नेक्स्ट में आप देख रहे हैं बीम क्लैंप। इसका उपयोग जब हमारा scaffolding इरेक्शन होता है तो ये कोलेप्स ना हो, इसके लिए हम किसी बीम या स्ट्रक्चर से इसको क्लैंपिंग करते हैं। दैट मीन्स उस प्लेस पे हम इस क्लैंप का यूज करते हैं। ये आप नेक्स्ट में देख रहे हैं लैडर क्लैंप। हमारा जो scaffolding इरेक्शन होता है उस पर चढ़ने के लिए लैडर का यूज किया जाता है, तो उस लैडर को सिक्योर करने के लिए लैडर क्लैंप का यूज किया जाता है। Okay, next joint pin clamp. ये क्या होता है, एक प्रकार का क्लैंप होता है जिसको हम ज्वाइंट करने के लिए पिन के यूज करते हैं। अर्थात कि ये जो हमारा जो पिन होता है ना, उसको जैसे जैसे हम टाइट करेंगे तो ये हमारा जो ट्यूब होता है उसको कैच करता है, दैट मीन्स उसको टाइट करता है। तो इस प्रकार से इस क्लैंप का यूज करके हम दो ट्यूब को ज्वाइंटिंग करते हैं। ओके, नेक्स्ट वीडियो में हम आपको बताएंगे जो हमारे क्लैंप है ना, एक एक क्लैंप का सेफ वर्किंग लोड कितना होता है, इसके बारे में हम आपको नेक्स्ट वीडियो में बात करेंगे। जब हम scaffolding safety के बारे में डिस्कस करेंगे उस वीडियो में हम पूरा टॉपिक कवर करेंगे। ओके, अब हम बात करेंगे scaffolding प्लैंक के बारे में। प्लैंक क्या होता है आइए जानते हैं। प्लैंक का उपयोग प्लेटफार्म को बनाने के लिए किया जाता है जिस पे हम किसी व्यक्ति या मटेरियल के भार को लोड देते हैं, दैट मीन्स उस पर सपोर्ट देते हैं। ओके, इसकी अगर हम लंबाई की बात करें तो 2100 दैट मीन्स 2.1 मीटर का होता है। इसकी विड्थ जो होती है 280 एम एम की होती है एंड इसके थिकनेस की बात करें तो 38 mm की होती है। ये जो हमारा प्लैंक है ये इंडियन स्टैंडर्ड 8224 के तहत है और इसके जो भी डिटेल्स हमने आपको डिस्क्रिप्शन में दिया वो इसके तहत ही मैंने आपको बताया। तो आई थिंक ये हमारा प्लैंक का जो टॉपिक है ये कवर हुआ। और एक और बात, ये जो प्लैंक होता है इसको हम पुटलॉक कॉपलर के द्वारा फिक्स करते हैं। जो हमारा प्लैंक होता है ट्रांजम के ऊपर में रखते हैं, उसके बाद हम इस पर कार्य कर सकते हैं। ओके, क्लियर। नेक्स्ट अब हम आगे में आपसे बात करेंगे टोबोर्ड के बारे में, हैंडरेल के बारे में तथा मिडरेल के बारे में। ये क्या है आइए जानते हैं। टोबोर्ड एक प्रकार का वर्टिकल बैरियर होता है जिसका उपयोग किसी मटेरियल के गिरने से रोकने के लिए या फिर किसी व्यक्ति का स्लिपरी के कारण गिरने से रोकता है। ओके, तो ये हमारा जो टोबोर्ड होता है ये एज पे यूज किया जाता है, किसी scaffolding के एज पे या फिर किसी जो भी सरफेस है उसके एज पे यूज किया जाता है। ओके, अगर हम scaffolding से रिलेटेड बात करें तो ये जो टोबोर्ड होता है इसकी हाइट 150 mm की होती है और इसका जो बियरिंग कैपेसिटी होती है 20 टू 22 केजी का एक सेफ वर्किंग लोड जो है निर्धारित किया गया है, बट इसकी कैपेसिटी ज़्यादा होती है। और नेक्स्ट अब हम बात करें तो हैंडरेल के बारे में। हैंडरेल जो होता है इसका 95 mm से लेके 1200 mm तक की होती है इसकी जो हाइट होती है, और इसका जो फोर्स कैपेबिलिटी होती है 90 केजी होती है लगभग। तो ऐसे ही सेम आपका जो मिडरेल होता है 450 से 600 mm तक की होती है और जिसकी कैपेसिटी जो होती है 67 केजी की होती है। ओके, ये दोनों का उपयोग किसी व्यक्ति का गिरने से रोकने के लिए यूज किया जाता है, अर्थात ये भी एक बैरियर है जो कि किसी व्यक्ति के लिए या फिर जो वर्कर उधर में काम कर रहा है उसको क्या करता है, प्रिवेंट करता है गिरने से। ओके, क्लियर। अब हम बात करेंगे पोस्ट या अलाइनमेंट के बारे में। जैसा कि आप ये हमारा जो इमेज है देख रहे हैं इसका फोल्डिंग में, ये जो हम इंडिकेशन आपको दिखा रहे हैं एरो के साथ, इसको हम पोस्ट या अलाइनमेंट बोलते हैं, इसको स्टैंडर्ड भी बोलते हैं। यह एक प्रकार का वर्टिकल ट्यूब होता है जो कि जो ग्राउंड होता है उससे एकदम सीधा 90 डिग्री एंगल पे होता है। ये हमारा जो सोल प्लेट के ऊपर बेस प्लेट होता है उसका जो सेंक होता है उसमें ये फिक्सअप होता है और वहाँ से सीधा ये 90 डिग्री एंगल पे रहता है। ओके, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं। क्लियर। अब हम बात करेंगे लेडजर एंड ट्रांजम के बारे में। देखिए थोड़ा इसको ध्यान से समझिएगा, लेडजर और ट्रांजम क्या है। एक प्रकार का हॉरिजॉन्टल ट्यूब होता है जिसका उपयोग हम जो आपका scaffolding का वर्टिकल ट्यूब होता है वहाँ पे किया जाता है। तो इसमें समझने वाली बात यह है कि जो आपका बेलेंथ होता है, बेलेंथ को लेडजर या रनर बोलते हैं, और जो आपका वे विड्थ होता है उसको ट्रांजम या बियरर बोलते हैं। अब बेलेंथ क्या है, दो वर्टिकल ट्यूब के जो बीच की दूरी होती है उसको बेलेंथ बोलते हैं, और जो दो वर्टिकल ट्यूब के बीच की जो चौड़ाई होती है उसको बे विड्थ बोलते हैं।
बे लेंथ को निर्धारित करने वाले हॉरिजॉन्टल ट्यूब को लेडजर बोलते हैं, जबकि बे विड्थ को क्लियर करने वाले हॉरिजॉन्टल ट्यूब को ट्रांजम बोलते हैं। ओके,
ट्रांजम के ऊपर में आपका scaffolding प्लैंक रखते हैं जिसके ऊपर हम प्लेटफार्म बनाते हैं। तो आई थिंक ये हमारा क्लियरली समझ में आ गया आपको। अगर कुछ डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में यहाँ पे पूछ सकते हैं। ओके, नेक्स्ट अब हम बात करेंगे कीकर लिफ्ट क्या है। कीकर लिफ्ट हमारे scaffolding का सबसे नीचे में एक लिफ्ट होता है, उसको बेस लिफ्ट भी बोलते हैं। डैट मीन्स एक हमारा जो वर्टिकल जो ट्यूब होते हैं ना, उसको सिक्योर करने के लिए, मतलब बोले तो उसको फिक्स करने के लिए एक हम लेडजर और ट्रांजम का यूज करते हैं नीचे में भी, जिसको कीकर लिफ्ट या बेस लिफ्ट कहते हैं। यह ग्राउंड से 150 mm हाइट पर ही होता है। ओके, जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, ये कीकर लिफ्ट या बेस लिफ्ट है जो कि हमने एरो के साथ इंडिकेट कर रखा है। ओके, क्लियर। अब हम बात करेंगे पुली एंड रोप के बारे में। जैसा कि आप इमेज में देख रहे हैं, यह एक प्रकार का पुली है और ये साथ में एक रोप लगा हुआ है। इन दोनों का उपयोग किसी मटेरियल को लिफ्टिंग करने के लिए यूज किया जाता है। पुली जो होता है वो सपोर्ट करता है, जबकि जो रोप होता है वो किसी भी मटेरियल को लिफ्टिंग करने के लिए सहायता करता है। इसके द्वारा जैसे कि कोई scaffolding का मटेरियल अपने को हाइट पे चढ़ाने का है तो इसके थ्रू हम ऊंचाई तक आसानी से लेके पहुंचा सकते हैं। अब हम बात करेंगे स्क्रू जैक के बारे में। इसको बेस जैक भी बोलते हैं। यह एक प्रकार का जैक होता है जिसका उपयोग हम ऑड इवन सरफेस पे करते हैं, जिससे क्या होता है, जो आपका ऑड इवन सरफेस है वो एक लेवल में आ जाता है। अर्थात कि किसी भी सरफेस को मेंटेन करने के लिए हम स्क्रू जैक का उपयोग करते हैं। इसकी कैपेसिटी थ्री थाउजेंड के जी होती है। और एक चीज़ इसमें नोट किया जाता है, ध्यान रखने वाली बात यह है कि ये जो आपका जैक आप देख रहे हैं, इसका हम टू थर्ड ही यूज कर सकते हैं, इससे ज़्यादा हम इससे हाइट को नहीं बढ़ा सकते हैं, अन्यथा ये यहाँ से कोलैप्स कर सकता है। ओके, तो दोस्तों इस प्रकार से मैंने आपके साथ scaffolding components और उसके यूज के बारे में डिस्कस किया। मैं आशा करता हूँ कि यह वीडियो आपके लिए यूजफुल था। तो कैसा रहा यह वीडियो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं, और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको भी प्राप्त हो। तो दोस्तों मिलते हैं हम आपसे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।